दोस्तों, इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे BA, BSc, BCom, BBA, BCA जैसे बैचलर कोर्सों में 2023 सेशन के एडमिशन कब होंगे। UP board, CBSE board, ICSE board के ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर लिया होगा। अब ये स्टूडेंट्स इन कोर्सों में एडमिशन लेने के बारे में सोच रहे होंगे। तो इन कोर्सों में 2023 सेशन के एडमिशन कब से शुरू हो रहे हैं, चलिए आपको इस वीडियो के माध्यम से हम बताते हैं। तो हम आप लोग को बताएंगे कि इन कोर्सों में रेगुलर से एडमिशन कब होंगे और प्राइवेट से एडमिशन कब होंगे। पहले रेगुलर प्राइवेट मोड के बारे में आपको थोड़ा सा बता देते हैं। देखिए, रेगुलर में जो आपके एडमिशन होते हैं वो सेमेस्टर पैटर्न पर होते हैं, मतलब कि साल में आपके दो बार एग्ज़ाम हुआ करेंगे, छः महीने में एक बार सेमेस्टर पैटर्न पर। और जो प्राइवेट में आपके एडमिशन होते हैं वो ईयरली पैटर्न पर होते हैं, एनुअल पैटर्न पर, मतलब साल में आपके एक बार एग्ज़ाम हुआ करेंगे। तो इन दोनों ही मोड में एडमिशन कब से हो रहे हैं, आप लोग स्क्रीन पर ध्यान दें। तो पहले हम बात करते हैं रेगुलर मोड में एडमिशन की। तो देखिए, रेगुलर मोड में जो BA, BSc, BCom, BBA, BSc वगैरह कोर्सों में एडमिशन है वो आपके स्टार्ट हो जाएंगे अगस्त से। अगस्त से आप लोग इन कोर्सों में एडमिशन ले सकते हैं। ट्वेल्थ के pass out students BA, BSc, BCom, BBA, BCA course में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं रेगुलर से, तो वो स्टूडेंट्स अगस्त से एडमिशन ले सकते हैं। सभी यूनिवर्सिटीज़ में अगस्त से एडमिशन शुरू हो जाएंगे यूपी की। जिस यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना हो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। अब हम बात करते हैं प्राइवेट मोड में एडमिशन की। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बताता हूँ कि प्राइवेट मोड में केवल BA और बीकॉम में ही एडमिशन होते हैं। BA और बीकॉम ही आप लोग प्राइवेट से कर सकते हैं। और आप लोग ये जान लें कि प्राइवेट जो फॉर्म होते हैं वो सभी यूनिवर्सिटीज़ नहीं भरवाती हैं। कुछ ही यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जहां पर प्राइवेट के फॉर्म आते हैं, बाकी सब यूनिवर्सिटीज़ में नहीं आते हैं। आप लोग आप लोग मुझे बता सकते हैं कि आपको किस यूनिवर्सिटी से प्राइवेट मोड में एडमिशन लेना है। अब मान लीजिए आप लोगों को प्राइवेट मोड में एडमिशन लेना है BA, बीकॉम वगैरह में, तो अब इनके फॉर्म कब आते हैं आप लोग यहाँ पर ध्यान दें। देखिए, प्राइवेट के जो फॉर्म होते हैं वो सभी यूनिवर्सिटीज़ के जनवरी और फरवरी के मंथ में आते हैं। जनवरी के मंथ में कुछ यूनिवर्सिटी के फॉर्म आते हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज़ के फॉर्म फरवरी के मंथ में प्राइवेट के जारी हो जाते हैं। तो ठीक है दोस्तों, जनवरी फरवरी में प्राइवेट मोड में एडमिशन होते हैं और अगस्त में आपके रेगुलर मोड में एडमिशन हो जाएंगे स्टार्ट। आप लोगों को जिस भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना हो आप लोग मुझे बता देना, रेगुलर से लेना हो या फिर प्राइवेट से लेना हो, मैं आपको उसके बारे में डिटेल से बता दूंगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों में शेयर जरूर कर दें। जो भी ट्वेल्थ के पास आउट हैं, जो B A, B S C, B com, B B A, B C वगैरह में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनको ये वीडियो शेयर कर दें। और इस चैनल पर आपको इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी सेलेक्ट कर लें ऑल पर, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन भी हमारे चैनल के प्राप्त होते रहें।